तल नागपुर में सत्संग शोभायात्रा का आयोजन किया गया था जिसमें संतों का नगर प्रवेश किया गया लोगों को राश्ट्रसंत ललित प्रभु सागर महराज द्वारा सकारात्मक जीवन जीने की कला सिखाई गई नागपुर के वर्धमान नगर के धनसल सलोन में प्रवेश को बदलिये हम केवल अच्छे लोगों की तलाश मत करते रहे खुद अच्छे बन जाए ताकि हमसे मिलकर शायद किसी की तलाश पूरी हो जाए उन्होंने कहा कि लोग कहते है जब कोई अपना दूर चला जाता है तो तकलीब होती है परन्तु असली तकलीब तब होती है जब कोई अपना पास होकर भी दूरिया बना लेता है याद रखे किसी को सजा देने से पहले दो मिनिट रूकिए याद रखिए अगर आप किसी की एक गलती माफ करेंगे तो भगवान आपकी सव गलतिया माफ करेगा कदम हमेशा संभल कर रखिए और सोच हमेशा उ पर श्रद्दालूओं को सकरात्मक सोचने की कला सिखाते वए संबोधित कर रहे थे उन्होंने कहा कि एक मिनिट में जिन्दगी नहीं बदलती पर एक मिनिट में सोचकर लिया गया फैसला पूरी जिन्दगी बदल देता है केवल किसमत के भरों से मत बैठे रहिए जीवन म के इतवारी के करन कोठारी ज्वेलर्स में आने पर श्रद्दालू भाई भैनों द्वरा धूमदाम से स्वागत किया गया इस अवसर पर सत्संग शुभायात्रा का आयोजन हुआ इस दवरान युवावने गुर्देव के जैकारे लगा कर स्वागत किया धर्मसंग की भैन अक्षत उचाल कर गुर्य जैनों का बधावना किया कारेक्रम में श्री अजितनात जैन श्वेतांबर मंदिर ट्रस्ट एवं श्री अरिहंत गुरूप के सबी सदस्य विशेश रूप से उपस्थित थे इस दवरान गुरु भक्ती पर श्री निपुरुना आराधक मैला मं अंडल ने सुमधूर भजन की प्रस्थोती दी मंच संचालन मनुच कटारिया ने किया और आभार संगध्यक्ष सुनिल जैन और सुरेंद्रक उठारी ने किया